नमस्कार दोस्तों, राजस्थान के इतिहास की क्लास में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, अपने राजस्थान के इतिहास में जयपुर का इतिहास चल रहा था। थोड़ा सा क्या है कि ये एक तरह से जयपुर का इतिहास जो है अपने विस्तृत इतिहास है थोड़ा सा, तो अपने लंबे समय से इसके बारे में अध्ययन कर रहे थे अपने। अब अपने लास्ट में अपने सवाई जयसिंह के बारे में चर्चा की थी, जिसने जयपुर की स्थापना की है। तो जयपुर के संस्थापक सवाई जयसिंह के बारे में हम पढ़ चुके हैं। इसके बाद का शासक है जिसका नाम क्या है, ईश्वरीसिंह है। क्या नाम है? ईश्वरीसिंह है। तो अब हम किसकी चर्चा करने वाले हैं? ईश्वरीसिंह की चर्चा करने वाले हैं, जिसका शासनकाल सत्रह से 1750 रहा है। देखो क्या हुआ कि यहाँ पर अब उत्तराधिकारी संघर्ष प्रारंभ हो जाता है, गृह युद्ध की समस्याएं उत्पन्न हो जाती है। तो ईश्वरीसिंह का भाई था माधोसिंह, और माधोसिंह और ईश्वरीसिंह के बीच में जो है वो गृह युद्ध होती हैं, जिसमें मैं सबसे पहले अगर हम इसमें बात करें तो दो मुख्यतः युद्ध आते हैं। पहला युद्ध आता है जिसका नाम है राजमहल का युद्ध। कौन सा युद्ध आता है? राजमहल का युद्ध। और दूसरा युद्ध है जिसका नाम है बगरू का युद्ध। कौन सा युद्ध है? बगरू का युद्ध। राजमहल नामक स्थान जो है वो कहाँ पड़ता है? टोंक में पड़ता है। और बगरू कहाँ है? जयपुर में है। कहाँ है? जयपुर में है। राजमहल का युद्ध जो है वो सत्रह ईस्वी में लड़ा गया था, और जो बगरू है, बगरू का युद्ध सन सत्रह ईस्वी में लड़ा गया था। सबसे पहले युद्ध होता है राजमहल, फिर कौन सा युद्ध होता है? बगरू का युद्ध होता है। और ये जो है ये अपने दोनों भाइयों के बीच में युवा है। किस किस के बीच में? ईश्वरीसिंह है वर्सेस माधोसिंह है। किस किस के बीच में हुआ है? ईश्वरीसिंह वर्सेस माधोसिंह। और यह भी किस किस के बीच में हुआ है? ईश्वरीसिंह वर्सेस माधोसिंह है। किस किस के बीच में हुआ है? ईश्वरीसिंह वर्सेस माधोसिंह है। और यह भी किस किस के बीच में? ईश्वरीसिंह वर्सेस माधोसिंह। इनके बीच में जो युद्ध लड़ा गया है वो पहला युद्ध तो कौन सा है? राजमहल का युद्ध लड़ा गया है। और दूसरा युद्ध जो है वो कौन सा लड़ा गया है? बगरू का युद्ध लड़ा गया है। अब देखो, सर्वप्रथम जो राजमहल का युद्ध इनके बीच में हुआ था, इस राजमहल के युद्ध में क्या बातें हुई थी, तो आपको ध्यान रखना है कि इस राजमहल के युद्ध में जो है ईश्वरीसिंह क्या रहते हैं? विजयी रहते हैं। माधोसिंह इस युद्ध में क्या हो जाता है? पराजित हो जाता है। पहलो युद्ध कौन सा है? राजमहल का युद्ध है। राजमहल युद्ध सत्रह ईस्वी में हो, ईश्वरीसिंह में जीत गयो। ईश्वरीसिंह ने इस विजय के उपलक्ष्य में जयपुर में ईसर लाट का निर्माण करवाया था। ठीक है, किसका निर्माण करवाया था? ईसर लाट का निर्माण करवाया था। ठीक है ना, सरगासुली या ईसर लाट जयपुर का त्रिपोलिया बाजार है, इसमें करवाया था। इसका नाम और क्या कहा जाता है? सरगासुली, जिसको जयपुर की कुतुब मीनार के नाम से भी जाना जाता है। जयपुर की कुतुब मीनार है, सरगासुली है, ईसर लाट है, इनको निर्माण करवाया है कण, किसने करवाया था? ठीक है, किसने करवाया था? ईश्वरीसिंह ने करवाया था। कौन से विजय के उपलक्ष्य में? राजमहल विजय के उपलक्ष्य में इसका निर्माण करवाया गया, जो कि आसमान को छूती हुई प्रतीत होती है, जो कि इतनी ऊंची है ये आसमान को छूती हुई प्रतीत होती है। तो इसका निर्माण जो है किसने करवाया था? इसीलिए इसे कुतुब मीनार भी कहा जाता है, विजय स्तंभ के रूप में भी इसे जाना जाता है, तो ध्यान रखना। अब दूसरा युद्ध फिर लड़ा गया, उत्तराधिकारी मतलब गृह युद्ध है। गृह युद्ध मतलब अपने ही क्षेत्र में सत्ता प्राप्ति के लिए लड़ा गया सशस्त्र संघर्ष। कौन सा युद्ध कहलाता है? गृह युद्ध कहलाता है। अब है दूसरा युद्ध है जिसका नाम क्या है? बगरू का युद्ध। कौन सा युद्ध लड़ा गया है? बगरू का युद्ध। अब देखो बगरू के युद्ध में अगर आपको ध्यान में रखना है थोड़ा सा कि जो बगरू का युद्ध लड़ा गया है ये ईश्वरीसिंह वर्सेज माधोसिंह के बीच में लड़ा गया। इसमें माधोसिंह क्या रहा? विजयी रहा। लेकिन आपको पता है कि उस समय, अब आपको पता है जयपुर जो है वो एक तरह से मराठों के नियंत्रण में है, ठीक है। अब इस समय बताते हैं कि ईश्वरीसिंह वर्सेस माधोसिंह के बीच में ये युद्ध लड़ा गया है जिसमें माधोसिंह विजयी रहे, ठीक है। इस विजय के बाद में बताते हैं कि जो ईश्वरीसिंह है, ईश्वरीसिंह ने मराठों को, किसको? मराठों को 40 लाख रुपए देने का वादा किया, वचन दिया, 40 लाख रुपए देने का वचन दिया है और कहा कि मैं थाने 40 लाख रुपया दे दूंगा, थे मन ही राजा बने रहने दो, आप क्या कीजिए मुझे ही राजा बना रहने दो, मैं आपको कितने रुपए दूंगा? 40 लाख रुपए दूंगा। तो मराठों ने क्या किया कि इसी ईश्वरीसिंह को राजा बना रहने दिया, लेकिन ईश्वरीसिंह आपको पता है कि 40 लाख रुपए देने का वचन तो दे चुका है लेकिन पैसे नहीं दे पाया, इसीलिए अपने ही द्वारा बनाई गई सरगासूली से कूद कर इसने क्या कर दी? आत्महत्या कर ली है। क्या कर ली है? आत्महत्या कर ली है। किसने कर ली? ईश्वरीसिंह ने कर ली। और ईश्वरीसिंह की छतरी जो बनी हुई है वो कहाँ बनी हुई है? चंद्र महल या सिटी पैलेस में बनी हुई है। सिटी पैलेस के अंदर इस, इसकी क्या बनी हुई है? छतरी बनी हुई है। किसकी छतरी बनी हुई है? तो ईश्वरीसिंह की क्या बनी हुई है? छतरी बनी हुई है। बाकी सबकी छतरियां, बाकी सभी जयपुर के शासकों की छतरियां गेटोर के अंदर है, लेकिन ईश्वरीसिंह की छतरी जो है वो चंद्र महल या सिटी पैलेस में बनी हुई है। वेरी इंपॉर्टेंट बात आपको याद रखनी है यहाँ पर, ठीक है। तो ईश्वरीसिंह के जो है समय, समय में राजमहल और बगरू के दो युद्ध लड़े गए जो वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, ठीक है। 40 लाख रुपए नहीं दे पाया, स्वर्ण मुद्राएं नहीं दे पाया, इसीलिए बताती हैं कि इसने कूद कर क्या कर ली थी? आत्महत्या कर ली थी। अब आता है इसके बाद में राजा इसका भाई माधोसिंह बनता है। कौन बनता है? माधोसिंह राजा बनता है, जो कि 1750 से लेकर 1768 ईस्वी तक शासक रहता है। 1750 से 1768 ईस्वी तक राजा रहता है। अब माधोसिंह राजा कैसे बना? क्योंकि माधोसिंह ने भी मराठों को कह दिया मैं थाने 50 लाख रुपया देशूं थे मन राजा बना दो। 50 लाख रुपए देने का इसने वचन दिया और कहा कि आप मेरे को राजा बना दीजिए।
लेकिन वचन दे दिया, माधो सिंह को राजा बना दिया गया और राजा बना दिया गया, लेकिन ये पचास लाख रुपए दे नहीं पाया। क्या नहीं दे पाया? पचास लाख रुपए दे नहीं पाया। तो माधो सिंह ने जयपुर के जोहरी बाजार में, कौन से बाजार में? जोहरी बाजार में मराठों का क्या करवा दिया? मराठों का कत्लेआम करवा दिया। मराठों का कत्लेआम क्या करवा दिया? मराठों का कत्लेआम करवा दिया। जयपुर के जोहरी बाजार में मराठों का कत्लेआम करवा दिया, जिसमें पंद्रह सौ मराठों को, मराठों का इसने क्या करवा दिया था? कत्लेआम करवा दिया था। किसने? माधो सिंह ने। और माधो सिंह के समय में दो युद्ध लड़े गए थे जो वेरी इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। पहला युद्ध लड़ा गया था कांकरोड़ का युद्ध। कौन सा युद्ध है? कांकरोड़ का युद्ध लड़ा गया था। दूसरा युद्ध लड़ा गया था जिसका नाम है बटवाड़ा का युद्ध। बटवाड़ा का युद्ध लड़ा गया था। ये सवाई माधोपुर में है और ये टोंक में है, और ये लड़ा गया सत्रह सौ उनसठ के अंदर और ये लड़ा गया था सत्रह सौ इकसठ ईस्वी के अंदर। ठीक है, कांकरोड़ का युद्ध। कांकरोड़ का युद्ध जो है लड़ा गया था, वो लड़ा गया था मराठा वर्सेस माधो सिंह। ठीक है, और बटवाड़ा का युद्ध लड़ा गया था किस किस के बीच में? माधो सिंह वर्सेस शत्रुसाल हाड़ा, जो कि रणथंभौर दुर्ग के शासक थे, रणथंभौर के शासक थे शत्रुसाल, शत्रुसाल हाड़ा, इनके बीच में लड़ा गया था। ठीक है ना, तो इसी के समय भी दो युद्ध हैं। दो युद्ध हमने पहले पढ़ लिए हैं। पहला कांकरोड़ का युद्ध है इसके समय में सत्रह सौ उनाठ ईस्वी में मराठा वर्सेस माधो सिंह, जिसमें मराठा क्या हो गए थे, ये इसमें क्या हुए थे, पराजित हुए थे इस युद्ध में। क्या हुए? मराठा पराजित हुए, माधो सिंह क्या रहा था, विजयी रहा था। रीजन तो आपको पता ही है, सामने आपके रीजन तो। यह युद्ध जो है वो रणथंभौर दुर्ग पर अधिकार को लेकर हुआ था। शत्रुसाल हाड़ा और किसके बीच में, माधो सिंह के बीच में रणथंभौर दुर्ग पर अधिकार को लेकर हुआ था, जिस युद्ध में शत्रुसाल हाड़ा क्या रहे थे, विजयी रहे थे। और युद्ध का नाम क्या है, बटवाड़ा का युद्ध है। कौन सा युद्ध है? बटवाड़ा का युद्ध है, जिसमें माधो सिंह शत्रुसाल हाड़ा के बीच में हुआ था और माधो सिंह जिसमें पराजित हुआ था। शत्रुसाल हाड़ा कोटा के शासक थे, जो रणथंभौर इनके नियंत्रण में था। ठीक है ना, नियंत्रण में था। अब ये दो युद्ध इसमें महत्वपूर्ण रूप से आ जाएंगे। इसके बाद में आएंगे इसका निर्माण कार्य। निर्माण में अगर हम बात करें तो चाकसू में, कहा? चाकसू में शीतला माता के मंदिर का निर्माण करवाया था। कौन सी माता? शीतला माता का क्या बनवाया इसने? मंदिर बनवाया है। कहाँ बनवाया है? चाकसू में। चाकसू जयपुर के अंदर है। शीतला माता जिनके एकमात्र जो है कुम्हारों की कुल देवी कहलाती है, जिनकी खंडित प्रतिमा की पूजा होती है, जलता हुआ दीपक इनका प्रतीक चिन्ह है, गधा इनकी सवारी है, ठीक है, और पीठ की पूजा की जाती है इनकी। तो ये चाकसू जयपुर में शीतला माता का मंदिर का निर्माण इसी ने करवाया था। ठीक है, और सवाई माधोपुर इसने बसाया था। क्या बसाया? सवाई माधोपुर बसाया था।
क्या बसाया था? सवाई माधोपुर बसाया था। इसके बाद में आपके नए शासक आते हैं जिनका नाम है प्रताप सिंह। क्या नाम है? प्रताप सिंह है। वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना आपको। चलो देखते हैं अपने नए शासक जिनका नाम क्या है? प्रताप सिंह, सवाई प्रताप सिंह। ठीक है, वैसे बीच में शासक और आते हैं। अगर कालक्रम की बात करें तो कालक्रम में बीच में एक राजा आता है जिसका नाम है पृथ्वी सिंह। क्या नाम आता है? पृथ्वी सिंह। सत्रह सौ अड़सठ से लेकर सत्रह सौ अठहत्तर तक राजा रहते हैं। सत्रह सौ अड़सठ से सत्रह सौ अठहत्तर तक। इसके बाद में राजा बनते हैं सवाई प्रताप सिंह। सत्रह सौ अठहत्तर से लेकर अठारह सौ तीन ईस्वी तक राजा रहते हैं। कब तक रहते हैं? सत्रह सौ अठहत्तर से अठारह सौ तीन ईस्वी तक राजा रहते हैं, जिनका नाम क्या था? प्रताप सिंह। ठीक है, पृथ्वी सिंह के बाद में प्रताप सिंह। तो अपने अब चर्चा करेंगे किसकी? सवाई प्रताप सिंह की। क्या नाम आता है? सवाई प्रताप सिंह की। इनकी चर्चा करने वाले वेरी इंपॉर्टेंट राजा है, आपको याद रखने हैं। इनके समय में भी युद्ध की बात करें तो युद्ध भी इनके समय में तीन आएंगे, तीन युद्ध आएंगे। सबसे पहली बात तो इनके समय में आएंगे जो पहला युद्ध था, मैं आगे आगे पेज पर ले लेता हूं, मैं दोबारा नाम लिख देता हूं इनका, प्रताप सिंह का, प्रताप सिंह। ठीक है, युद्ध की बात करें तो एक तो ध्यान रखना इनकी उपाधि है, उपाधि वेरी इंपॉर्टेंट है, जिसका नाम है ब्रजनिधि की, ब्रजनिधि की उपाधि है इनकी। कौन सी उपाधि है? ब्रजनिधि की। ठीक है, अब मैं आपको बता देता हूं इनके युद्ध के बारे में। पहला युद्ध आता है इनके बारे में, पहला युद्ध इनके समय में आता है जिसका नाम है तुंगा का युद्ध। तुंगा का युद्ध कौन सा युद्ध है? तुंगा का युद्ध है। दूसरा युद्ध इनके समय में आता है पाटन का युद्ध, पाटन का युद्ध। तीसरा है मालपुरा का युद्ध, मालपुरा का युद्ध। तीन युद्ध इसके समय में आपको याद रखने हैं, तुंगा जयपुर, पाटन सीकर, मालपुरा टोंक। मालपुरा कहाँ है? टोंक के अंदर है। ठीक है, तुंगा का युद्ध सन सत्रह सौ सत्तासी, पाटन का युद्ध सन सत्रह सौ नब्बे और मालपुरा का युद्ध सन अठारह सौ ईस्वी। ये तीन युद्ध जो है इनके समय में लड़े गए थे। तीन युद्ध है कौन कौन सा? तुंगा, पाटन और मालपुरा का युद्ध। तीनों ही युद्धों में ये युद्ध जो लड़े गए हैं वो लड़े गए हैं मराठा वर्सेस प्रताप सिंह, सवाई प्रताप सिंह के बीच में। ये भी किसके बीच में? मराठा वर्सेस सवाई प्रताप सिंह। और सेम यह भी जो है मराठा वर्सेस प्रताप सिंह के बीच में लड़ा गया है। किसके बीच में लड़े गए हैं? प्रताप सिंह के बीच में। प्रताप सिंह तुंगा का युद्ध है जयपुर सन सत्रह सौ सत्तासी ईस्वी में लड़ा गया था और मराठा वर्सेज प्रताप सिंह के बीच में लड़ा गया था पहला युद्ध तुंगा का युद्ध। और मराठा इसकी तरफ से जो है वो नेतृत्व किया था किसने? महादजी सिंधिया ने। किसने नेतृत्व किया था? महादजी सिंधिया ने नेतृत्व किया था। सामने कौन है? प्रताप सिंह है। अब इस युद्ध तुंगा के युद्ध में जो है वो मराठा क्या हो गए थे?
पराजित हो गए थे। मराठा क्या हुए हैं इस युद्ध में? पराजित हुए हैं। प्रताप सिंह के समय में जो तुंगा का युद्ध लड़ा गया जिसमें मराठा पराजित हो गए, मराठा गुस्सा गए, मराठा जो है मराठा का सरदार महादजी सिंधिया, इसको गुस्सा आ गया और गुस्से गुस्से में कह बैठा कि जब तक मैं जिंदा रहूंगा, जब तक मैं जिंदा हूं, ठीक है, तब तक मैं जयपुर को एक ना एक दिन मिट्टी में मिला दूंगा। ध्यान रखना, इसने कहा था कि अगर मैं जिंदा रहा तो मैं जयपुर को मिट्टी में मिला दूंगा। यह कथन जो है वो किसका है? महादजी सिंधिया का है, सॉरी सिंधिया का है, महादजी सिंधिया का है, जो कि मराठा प्लस प्रताप सिंह जो है इनके बीच में युद्ध हुआ था जिसमें मराठाओं की तरफ से नेतृत्व किया था किसने? महादजी सिंधिया ने। और इसमें मराठा क्या हुए थे? पराजित हुए थे। इसने ये जो है कमेंटमेंट करके गया था। ये दूसरा पाटन का युद्ध सन सत्रह सौ नब्बे ईस्वी में हुआ है। इसमें मराठाओं का नेतृत्व किसने किया था? डी बोइन ने किया था। किसने किया है? डी बोइन में, जिसमें प्रताप सिंह क्या हो गया था? पराजित हो गया था। क्या हो गया? पराजित हो गया था। मतलब इसके बाद में सन सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी की क्या होती है? पाटन की क्या होती है? संधि होती है। इसके युद्ध के पश्चात क्या होती है? संधि होती है। जयपुर में मराठों के मध्य सत्रह सौ इक्यानवे में संधि हुई थी और इस संधि का पालन नहीं हुआ तो इसके परिणाम स्वरूप तीसरा युद्ध जिसका नाम क्या है? मालपुरा का युद्ध लड़ा गया था मराठा वर्सेज प्रताप सिंह के बीच में। कौन सा युद्ध है? मालपुरा का, जिसमें मराठा जो है, मराठाओं ने पुनः से प्रताप सिंह को क्या कर दिया? प्रताप सिंह पुनः से क्या हो जाता है? पराजित हुआ था, पुनः से पराजित हुआ था। ठीक है, इस युद्ध में, इस युद्ध का नेतृत्व भी डी बोइन ने किया। प्रताप सिंह क्या हुआ? पराजित हुआ था। ध्यान रखना इस बात का। तो ये तीन युद्ध देखो, पहला दो युद्ध पढ़ा ईश्वरीसिंह में, दो युद्ध आप माधोसिंह में पढ़े, अब तीन युद्ध जो है वो किस में पढ़े हमने? प्रताप सिंह में पढ़े। अब प्रताप सिंह के प्रमुख जो है अलग अलग अपने बातें पढ़ लेते हैं, प्रताप सिंह की अलग अलग बातें पढ़ लेते हैं। देखो प्रताप सिंह की अगर हम बातों की बात करें तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि प्रताप सिंह जो है, प्रताप सिंह के दरबार में ब्रजपाल भट्ट नाम का दरबारी था। ब्रजपाल भट्ट, जिसने राधा गोविंद संगीत सार की रचना की थी, ग्रंथ लिखा था इसने, राधा गोविंद संगीत सार नामक ग्रंथ लिखा था। इसी के दरबार में गंधर्व बाईसी रहती थी, अर्थात गंधर्व बाईसी मतलब बाईस ही विद्वान थे, बाईस ही जो है विद्वान थे और बाईस ही जो है कलाकार थे, संगीतकार थे, ठीक है, और बाईस ही जो है साहित्यकार थे, अर्थात जिनको गंधर्व बाईसी या एक नाम है गुणी जन खाना के नाम से जाना जाता है, गंधर्व बाईसी, अर्थात बाईस विद्वान, बाईस विद्वान कह सकते हो, बाईस संगीतकार कह सकते हो, बाईस संगीतकार, इनका समूह था।
ठीक है, बाईस संगीतकार, बाईस साहित्यकार इनका समूह था, जिनको गंधर्व बाईसी या गुणीजन खाना जो है उनका नाम दिया गया है। गंधर्व बाईसी जो सीधा प्रश्न आ सकता है, गंधर्व बाईसी किसके दरबार में थे? जयपुर के प्रताप सिंह के दरबार में थे। कौन थे? गंधर्व बाईसी। ठीक है, प्रताप सिंह का एक चित्रकार था जिसका नाम था साहिब राम। किस, क्या नाम था? साहिब राम। साहिब राम ने प्रताप सिंह के समय में ईश्वरीसिंह का, किसका? ईश्वरीसिंह का क्या बनवाया था? आदम कद चित्र बनवाया था। ठीक है, साहिब राम ने ईश्वरीसिंह का क्या बनवाया? आदम कद चित्र बनवाया था। और इसी के समय में तमाशा लोकनाट्य, जयपुर का जो प्रसिद्ध लोकनाट्य है तमाशा लोकनाट्य जो है वो इसी के समय क्या हुआ था? फेमस हुआ। F A M O U S, अंग्रेजी आने लगी मैंने देखो, फेमस हुआ था, इसी के समय में हुआ था। ठीक है, पर और ये जो है, और इसके गुरु थे जिसका नाम था चांद खां, और चांद खां को इन्होंने जो है वो बुद्ध प्रकाश की उपाधि दी थी। किसकी उपाधि दी है? बुद्ध प्रकाश की उपाधि दी थी, जो इनके दरबार में चांद खां जो इसके दरबारी थे। आई बात समझ में? अब इसके बाद में जो है प्रमुख बातें देख लो। गंधर्व बाईसी इसी के दरबार में गंधर्व बाईसी है, गुणीजन खाना कहा जाता है, साहिब राम, ईश्वरीसिंह का आदम का चित्र बनाया, तमाशा लोकनाट्य फेमस हुआ है, गुरु चांद खान जिन्होंने बुद्ध प्रकाश की रचना की है। किसकी रचना की है? बुद्ध प्रकाश की रचना की है। इसके बाद में अगर हम चर्चा करें तो इन्होंने हवा महल का निर्माण करवाया। किसका निर्माण करवाया है? हवा महल का निर्माण करवाया। देखो अपने इसको चित्र के माध्यम से पढ़ेंगे हवा महल को। तो दोस्तों आपको आपके मोबाइल स्क्रीन पर हवा महल का चित्र दिखाई दे रहा है। तो ये हवा महल है, ये हवा महल है। इस हवा महल का जो निर्माण है वो निर्माण किसने करवाया था? सवाई प्रताप सिंह ने करवाया था। किसने करवाया है? सवाई प्रताप सिंह ने करवाया है। हवा महल का निर्माण किसने करवाया है? सवाई प्रताप सिंह ने करवाया है। और इसके जो वास्तुकार थे, वास्तुकार का नाम आता है, वास्तुकार का जो है लालचंद उस्ता। क्या नाम आता है? लालचंद उस्ता, जिसका निर्माण लगभग सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में करवाया था। क्या निर्माण करवाया था? सत्रह सौ निन्यानवे। ये जो ये जो खिड़कियां ये झरोखे दिखाई दे रहे हैं ना, ये देखो, ये झरोखे, ये झरोखे दिखाई दे रही है, ये आपको खिड़कियां दिखाई दे रही है इसके अंदर, ये खिड़कियां जो है छोटी छोटी खिड़कियां दिखाई दे रही है, ये झरोखे दिखाई दे रही हैं। इनकी अगर संख्याओं की बात करें तो लगभग तो नौ सौ तिरपन तो इसमें खिड़कियां हैं। कितनी है? नौ सौ तिरपन खिड़कियां हैं और इसमें एक सौ बावन झरोखे हैं। ठीक है, नौ सौ तिरपन इसके अंदर खिड़कियां हैं और एक सौ बावन झरोखे हैं इसके अंदर। और ये जो है ये भवन पांच मंजिला है, बिना किसी नींव के खड़ा है, ये बिना किसी नींव के ये खड़ा है। यह भवन जो है पांच मंजिला है और भगवान श्री कृष्ण के मुकुट के समान है। किसके समान है? भगवान श्री कृष्ण के मुकुट के समान है। और इसमें पहली मंजिल है जिसका नाम है शरद। ठीक है, क्या नाम मिलता है पहली मंजिल का? शरद।
क्या नाम मिलता है? पहली मंजिल का क्या नाम मिलता है? शरद। पहली मंजिल है उसका नाम क्या है? शरद। दूसरी मंजिल है जिसका नाम है रतन। तीसरी है विचित्र, क्या नाम मिलता है? विचित्र। चौथी का नाम मिलता है प्रकाश और पांचवी है हवा। ठीक है, अर्थात क्या नाम हो गया? शरद, फिर है रतन, फिर है विचित्र। बहुत बार प्रश्न आते हैं, विचित्र प्रकाश हवा, क्या नाम मिलते हैं? शरद रतन विचित्र प्रकाश हवा, शरद रतन विचित्र प्रकाश हवा। शरद, अगर शरद मंदिर नाम ना मिले तो इसका नाम मिल क्या मिलता है? प्रताप मंदिर। शरद मंदिर, प्रताप मंदिर। रतन मंदिर, क्या नाम मिलता है? रतन मंदिर। विचित्र मंदिर, प्रकाश मंदिर और हवा मंदिर, क्या नाम मिलता है? हवा मंदिर। शरद रतन विचित्र प्रकाश हवा जो है वो इसका क्या मिलता है? नाम मिलता है किसका? हवा महल। हवा महल की पांचों मंजिलों का शरद रतन विचित्र प्रकाश हवा। शरद नाम ना मिले तो आपको क्या नाम मिलेगा? प्रताप नाम मिलेगा। प्रताप मंदिर जो है, मतलब सीधा प्रश्न या तो इनका क्रम पूछ लिया जाता है, पहली दूसरी तीसरी मंजिल कौन सी है, या फिर सीधा पूछ लिया जाएगा कि हवा महल की पहली मंजिल का क्या नाम है, तो आपको आंसर बता देना है क्या नाम आएगा। पहली मंजिल का नाम जो है वो क्या मिलता है? तो पहली मंजिल का नाम जो है वो मिलता है, क्या मिलता है पहली मंजिल का नाम? शरद रतन विचित्र प्रकाश हवा। ठीक है, पहली मंजिल है शरद, या जिसको प्रताप मंदिर के नाम से भी जाना जाता है, जिसका निर्माण किसने करवाया था? तो सवाई प्रताप सिंह ने करवाया था। ठीक है दोस्तों, तो इसी के साथ ही आपके सवाई प्रताप सिंह भी क्या होता है? कंप्लीट। चलो दोस्तों अपने आगे चलते हैं। प्रताप सिंह के बाद में आता है सवाई जगत सिंह। क्या नाम आता है? सवाई जगत सिंह, जो कि 1803 से लेकर 1818 तक शासक रहता है सवाई जगत सिंह। सवाई जगत सिंह की महत्वपूर्ण बातों की बात करें, पहली बात तो यही है कि ईआईसी मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ इसने क्या कर ली थी, संधि करने वाला क्या है? जयपुर का प्रथम शासक है। ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ संधि करने वाला जयपुर का प्रथम शासक है कौन है? सवाई प्रताप सिंह। 1807 ईस्वी में इसके समय में युद्ध लड़ा गया, गिंगोली का युद्ध। गिंगोली के युद्ध के बारे में डिटेल से मैं आपको मेवाड़ के इतिहास में बताऊंगा, यहां नहीं बताने वाला। गिंगोली का युद्ध लड़ा गया था। गिंगोली का युद्ध अपने डिटेल जो है वो किस में पढ़ेंगे? मेवाड़ के इतिहास में पढ़ेंगे। जो कृष्णा कुमारी विवाद आता है राणा भीम सिंह के समय में, उसमें आएगा गिंगोली का युद्ध। इसके बाद में जयपुर का बदनाम शासक कहा जाता है, इसको बदनाम राजा कहा जाता है, क्योंकि एक नाम आता है रसुकपुर वेश्या। इस रसुकपुर बताते हैं, इसको आधा जयपुर दे दिया था इसने, रसुकपुर वेश्या के कारण ये बदनाम हो गया था। कौन है? सवाई जगत सिंह। इसीलिए जयपुर का बदनाम शासक के नाम से विख्यात है। कौन है? सवाई जगत सिंह है, जिसका कालक्रम क्या है? 1803 से 1818। ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ संधि, रसुकपुर वेश्या के कारण बदनाम हो गया, जयपुर का बदनाम राजा। और 1807 में कौन सा युद्ध? गिंगोली का युद्ध। इसके बाद में अगला जो शासक आता है ये यहां पर कंप्लीट होता है। अगला शासक है जिसका नाम है सवाई जय सिंह थर्ड। कोई मैटर नहीं है, कड़ी कड़ी जोड़नी है बस अपने को। तो 1818 से लेकर जो है इसका शासन रहा है कहाँ से कहाँ तक, 1818 से लेकर इसका शासन रहा है 1835 तक, 1835 तक इसका शासन रहा है, कोई इंपॉर्टेंट बात नहीं है। इसके बाद में अपने आता है सवाई राम सिंह, सवाई राम सिंह सेकंड, राम सिंह सेकंड अठारह सौ अठारह, अठारह सौ सॉरी पैंतीस से लेकर 1880 तक इसका शासन रहता है। जयपुर में अधिकतर निर्माण कार्य इसी के ही आएंगे, ठीक है। वो स्कूल कॉलेज का मामला में जिको फ़ेमस राजा वो वही है, कौन है, सवाई राम सिंह सेकंड है, ठीक है। बांध वगैरह भी बनवा दियो, अल्बर्ट हॉल को निर्माण भी टाइम में हुआ है। मतलब जयपुर के प्रसिद्ध शासकों में नाम आता है किसका, सवाई राम सिंह सेकंड का आता है। किसका आता है, सवाई राम सिंह सेकंड का। तो सवाई राम सिंह के सेकंड की महत्वपूर्ण बात क्या है, एक तो ध्यान रखना 16 माह की आयु में राजा बना। क्या बना, छोटी सी उम्र थी, 16 माह की आयु में राजा बन गया था ये। अब क्या हुआ कि इन्हीं के समय में राजस्थान में पहली बार अठारह सौ उनचालीस में दीवानी प्लस फौजदारी न्यायालय सामने आए, न्यायालय आए, ठीक है, इन्हीं के समय में। और अठारह में क्या हुआ, क्योंकि आपको पता है ये नाबालिग था, जयपुर का शासन व्यवस्था सही ढंग से संभाली नहीं गई, इसीलिए ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्या किया, जयपुर का जो शासन है वो शासन किसको सौंप दिया, जॉन लुडलो को सौंप दिया। किसको, जॉन लुडलो को सौंप दिया था। जयपुर का प्रशासन जो है सारा का सारा कब सौंप दिया था, अठारह ईस्वी में जयपुर का प्रशासन जॉन लुडलो को सौंप दिया था। कब सौंप दिया, अठारह में। किसने सौंप दिया, तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने। और इसने जॉन लुडलो ने यहां पर जॉन लुडलो समिति का गठन किया था। किसका गठन किया था, जॉन लुडलो समिति का गठन है यहां पर किया गया, ठीक है ना। इस जॉन लुडलो ने क्या किया, जयपुर में कन्यावध है, बाल विवाह है, सती प्रथा है, सती प्रथा है, दहेज प्रथा है, दास प्रथा है। सती प्रथा लगभग अठारह में इसने क्या है कि इसको पाबंदी की थी। और दास प्रथा है, इन दास प्रथाओं पर सब पर जयपुर में क्या लगा दी इसने, पाबंदी लगा दी थी। ध्यान रखना, ये जितनी भी कुप्रथाएं भारत में उस समय जो जयपुर रियासत में प्रचलित थी, उन्हीं सभी प्रथाओं पर इसने क्या लगा दी थी, पाबंदी लगा दी। जैसे कन्यावध है, बाल विवाह है, सती प्रथा, दहेज प्रथा, दास प्रथा, इन सब पर इसने पाबंदी लगा दी। इसीलिए जॉन लुडलो को जयपुर में, जयपुर में जॉन लुडलो को सामाजिक सुधार का, सामाजिक सुधार का जनक कहा जाता है।
ठीक है। लेकिन नोट लगा के मैं एक बात और लिख रहा हूं, जयपुर में जनजागृति का श्रेय जो है, जागृति का श्रेय जो है वो जाता है अर्जुन लाल सेठी को। किसको जाता है? अर्जुन लाल सेठी को जाता है जयपुर में जनजागृति का श्रेय तो। लेकिन जयपुर में सामाजिक सुधार का जनक अगर पूछे आपसे तो उसका आंसर आपके क्या आ जाएगा? जॉन लुडलो आ जाएगा, ठीक है ना। इसके बाद में आते हैं सवाई राम सिंह जो है, उस राम सिंह के जयपुर में क्या क्या कार्य रहे हैं, सवाई राम सिंह के क्या क्या कार्य रहे हैं उसके बारे में आपको बता देता हूं। सबसे पहली बात तो आपको ध्यान रखनी है कि 1845 ईस्वी में इसने शिक्षा को प्रोत्साहन देने के लिए जो है Maharaja college plus Sanskrit college इनकी स्थापना की थी। जयपुर में महाराजा कॉलेज और संस्कृत कॉलेज की स्थापना की थी सन 1845 में जयपुर में शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए, ठीक है, ध्यान रखना। दूसरी बात इसके निर्माण कार्य में आई जाएगी कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में इसने मदरसा ए हुनरी, अर्थात ये आर्ट स्कूल है, क्या है? आर्ट स्कूल है, the Rajasthan school of the Rajasthan school of arts and arts and craft, the Rajasthan school of arts and craft, इसकी स्थापना की थी कब? अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में। मदरसा ए हुनरी कह सकते हो या the Rajasthan school of arts and craft की स्थापना की थी इसने, ठीक है। ये अब की बार पटवारी में पूछा कि 2021 में पटवारी को पेपर होड़ा नहीं, बिंग अंदर आएड़ो है सगड़ो याद करना था, जरूरी है। The Rajasthan school of arts and craft की स्थापना की थी, किसने की थी? अठारह सौ सत्तावन में। किसके समय हुई है? सवाई राम सिंह सेकंड के समय हुई है। मदरसा ए हुनरी कहा जाता है इसको, ध्यान रखना, ठीक है ना। तीसरी बात, अठारह सौ सत्तावन में इनके समय में जयपुर में राम प्रकाश थिएटर की स्थापना हुई थी, जो कि राजस्थान का, उत्तरी राजस्थान का या भा-, उत्तरी भारत का जो है प्रथम रंगमंच है। रंगमंच थिएटर जानियो, ठीक है, थिएटर जो फिल्म देखने जावा, राजस्थान का राम प्रकाश जो है थिएटर की स्थापना की थी इसी समय में। चौथी बात इसके समय में आ जाएगी कि 1861 में इसके समय में मेडिकल कॉलेज की स्थापना की गई थी, मेडिकल स्कूल खोला था पहले, मेडिकल स्कूल की स्थापना की गई थी। इसके अलावा अगर हम बात करें तो 1868 में इन्होंने राम सिंह ने क्या किया था, महा जो है राम सिंह, इसने रोमन कैथोलिक चर्च की स्थापना की थी। रोमन कैथोलिक चर्च, इसका क्या करवाया था इन्होंने, निर्माण करवाया था, ठीक है। तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण बातें आ जाएगी इसके। और इसके अलावा अगर हम महत्वपूर्ण बात करें तो वो है कि सवाई राम सिंह के समय ही, किसके समय में, सवाई राम सिंह के समय 1868 ईस्वी में, किसके, 1868 ईस्वी में ब्रिटिश सम्राट, एडवर्ड पंचम की कहाँ यात्रा थी? जयपुर यात्रा के दौरान सवाई राम सिंह जो है के समय में ही जयपुर जो है अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में, अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में एडवर्ड पंचम जो है इसके जयपुर यात्रा पर जो है के दौरान जो है जयपुर को, किसको? जयपुर को गुलाबी रंग में रंगवाया था। कौन से रंग में? गुलाबी। गुलाबी नहीं था विशेष से तो वो गेरुआ रंग था। कौन सा रंग था? ध्यान रखना, गेरुआ रंग था। कौन सा रंग? गेरुआ, गेरुआ रंग था। गेरुआ रंग में रंगवाया था, तो ध्यान रखना गेरुए रंग में रंगवाया तो आपको ध्यान रखना है अंग्रेजान की एक अंग्रेजी को नहीं आई गेरुआ की, तो कह दिया this is a pink city. क्या कह दिया? This is a pink city. अर्थात राम सिंह के समय में ही जयपुर को जो है गेरुए रंग में रंगवाया गया, तो गुलाबी नगरी के नाम से भी जाना जाता है जयपुर को। नोट, आधुनिक जयपुर का निर्माता, आधुनिक जयपुर का निर्माता अगर आएगा तो उसमें नाम आएगा मिर्जा इस्माइल का। किसका नाम आएगा? मिर्जा इस्माइल, जो कि लास्ट जो शासक है ना यहाँ का, ठीक है, जो मानसिंह है उसका क्या है, ये प्रधानमंत्री है मिर्जा इस्माइल, इसका नाम आएगा। ठीक है, आई बात समझ में। और गेरुए रंग मतलब जयपुर की सभी इमारतें जो है एक से एक जैसी है, गेरुए रंग में है, गुलाबी रंग में है। और इसके लिए जो है इसका जो वर्णन है, गेरुए रंग का वर्णन जो है, ये इसका जो चित्रण है वो चित्रण किसने किया था? चित्रण किया था स्टेनले, स्टेनले रीड ने किया था। किसने किया था? स्टेनले रीड ने किया था अपनी पुस्तक the royal, R O Y L, royal, अंग्रेजी को नहीं और रोलो ही है, town of India, the royal town of India. मतलब इन शब्द का गुलाबी रंग का या प्रत्येक इमारत गुलाबी है, इस चीज का जो वर्णन है वो वर्णन जो है वो किसने किया था? स्टेनले रीड ने किया था। क्या नाम आता है? Stanley Reed. Stanley Reed ने the royal town of India में किया था। किसमें किया है? The royal town of India में स्टेनले रीड ने जो है इसका वर्णन किया है। तो इस बात का आपको विशेषतः ध्यान रखना है। आई बात समझ में? इसके अलावा इसमें क्या आएगा कि 1870 ईस्वी में लॉर्ड मेयो, कौन आए थे? लॉर्ड मेयो राजस्थान आए थे। कहाँ आए थे? राजस्थान आए। तो इनकी स्मृति में, मतलब इनके आने के आगमन में और इसके बाद में जो है 1875 में, ठीक है, 1875 ईस्वी में जो है अजमेर में, कहाँ? अजमेर में कौन से कॉलेज की? मेयो कॉलेज की स्थापना की थी। स्थापना की थी, मेयो कॉलेज की स्थापना की थी, ठीक है ना। 1875 में अजमेर में मेयो कॉलेज की स्थापना की थी, इन्हीं के समय में की थी।
आई बात समझ में? अब इसके बाद में ध्यान रखना कि इन्होंने जयपुर में एक तो और क्या है, रामबाग पैलेस बनवाया था इन्होंने, ठीक है। और रामबाग पैलेस में राम निवास जो है, राम निवास नाम का क्या बनवाया था, गार्डन बनवाया था रामबाग पैलेस। और इसके अंदर जो है राम निवास नाम का क्या बनवाया इन्होंने, गार्डन बनवाया है। और 1876 ईस्वी में इनके समय में Prince of Wales, Prince of, Prince of Wales Albert, Wales Albert जो है वो क्या आए थे, जयपुर आए थे, ठीक है। और प्रिंस ऑफ वेल्स जो है वो जयपुर आए थे, तो इनके जो याद में मतलब जैसे ही जयपुर आए तो इसके आवागमन पर एक तरह से इन्होंने जयपुर में किसका निर्माण करवाया था, अल्बर्ट हॉल का, जो एक तरह से वर्तमान में संग्रहालय ही मान लो, अल्बर्ट हॉल का निर्माण करवाया था। अल्बर्ट हॉल का निर्माण जो है वो किसने करवाया था, तो नाम आता है सवाई राम सिंह सेकंड, राम सिंह सेकंड ने करवाया था। इसकी नींव जो है वो नींव किसने रखी थी, स्वयं अल्बर्ट ने ही रखी थी इसकी नींव। इसका निर्माण जो है, निर्माण प्रारंभ कब हुआ था, तो 1876 में हुआ था। और इसका जो निर्माण पूर्ण है वो कब हुआ है, 1887 में हुआ है। और इसके जो वास्तुकार थे, वास्तुकार, वास्तुकार में नाम आता है स्टीवन जैकब। वास्तुकार में क्या नाम आता है, स्टीवन जैकब जो है वो इसके क्या रही हैं, वास्तुकार रही हैं। किसके रही हैं, एल्बर्ट हॉल के रही हैं। एल्बर्ट हॉल के वास्तुकार तो कौन थे, स्टीवन जैकब थे, ठीक है। और इसके जो है आकर्षण का केंद्र क्या है, आकर्षण का केंद्र है जो कि मिर्जा राजा जय सिंह जो है ईरान से एक गलीचा लेकर आए थे। गलीचा जानते हो, वो इसके आकर्षण का केंद्र है। चलो इसकी अपने फोटो देख लेते हैं। तो दोस्तों आपको आपकी मोबाइल स्क्रीन पर ये जो है एल्बर्ट हॉल दिखाई दे रहा होगा, एल्बर्ट हॉल। इसके बारे में मैंने आपको बता ही दिया, जिसका निर्माण जो है, निर्माण किसने करवाया था, तो निर्माण किसने करवाया था, तो राम सिंह सेकंड ने करवाया था। किसने, राम सिंह सेकंड ने, जिसकी नींव जो है वो किसने रखी थी, स्वयं अल्बर्ट ने। और इसका निर्माण पूर्ण जो है 1887 में किसके समय पूर्ण हुआ था, तो बाद का राजा आएगा जिसका नाम क्या है, माधो सिंह के समय में क्या हुआ है, पूर्ण हुआ था। तो ये है एल्बर्ट हॉल की तस्वीर है जो जयपुर में बना हुआ है, देखिए ना बहुत शानदार है, ठीक है, बहुत शानदार है, एक तरह से संग्रहालय के रूप में है, अंदर जो बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें रखी हुई है, ठीक है, तो जरूर देख के आना आप। चलो दोस्तों अब थोड़ा सा मैं और बता देता हूँ इसके बारे में। प्रसिद्ध जो है मैंने आपको बता दिया, इसमें गलीचा है, गलीचा जो है आकर्षण का बहुत बढ़िया केंद्र है। इसके अलावा ये जो है ये Albert hall Hindu, Islamic plus ईसाई, तीनों शैलियों का इसमें क्या है, मिश्रण है। तीनों शैलियों का, शैलियों का, तीनों शैलियों का इसमें क्या है, मिश्रण है। इन मिश्रण से ये तैयार किए गए हैं। और इसी राम सिंह के समय में ही, राम सिंह के समय ही स्वामी दयानंद सरस्वती, दयानंद सरस्वती तीन बार जयपुर आए थे, तीन बार जयपुर आए। एक तो कब आए हैं? अठारह सौ पैंसठ में आए थे, अठारह सौ छियासठ में आए थे और अठारह सौ अठहत्तर में आए थे। ठीक है, अठारह सौ पैंसठ, छियासठ और अठहत्तर में आए थे, तीन बार जयपुर आए थे, ध्यान रखना। और, और इसी जो है राम सिंह ने ही क्या किया था, जयपुर में राजस्थान का प्रथम चिड़ियाघर खुलवाया था, चिड़ियाघर खुलवाया था, यह भी ध्यान रखना। राजस्थान का पहला चिड़ियाघर इसी ने ही खुलवाया था। और जमुआ रामगढ़ बांध का निर्माण भी, जमुआ रामगढ़ बांध का निर्माण भी इसी ने ही करवाया। ठीक है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय, क्रांति के समय राम सिंह क्या है, जयपुर के शासक हैं, जयपुर के शासक। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भी ये जयपुर के क्या रहे थे, शासक रहे थे। इसी दौरान अंग्रेजों की सहायता के, अंग्रेजों की सहायता करने के दौरान ही अंग्रेजों ने इसे सितार ए हिंद की क्या दी थी, उपाधि दी थी। किसकी उपाधि दी है? सितार ए हिंद की उपाधि दी थी। साथ में कोट पुतली की क्या दी है, जागीर भी प्रदान की थी। सितारे हिंद की उपाधि और साथ में क्या दिया है इसको, कोट पुतली की जागीर भी प्रदान की थी। किसने की थी? कोट पुतली की जागीर प्रदान की थी तो जो है अंग्रेजों ने की थी। किसको? सवाई राम सिंह सेकंड को। तो इसी के साथ ही आपके सवाई राम सिंह सेकंड भी क्या होती हैं, कंप्लीट होते हैं। अब नाम आता है सवाई माधो सिंह। क्या नाम आता है? सवाई माधो सिंह। 1880 से लेकर 1922 तक ये क्या रहे हैं, यहाँ के राजा रहे हैं, 1880 से 1922। वेरी इंपॉर्टेंट बात क्या है, राम सिंह जो है इन्होंने एक तो दुर्ग है जिसका नाम है नाहरगढ़ दुर्ग। कौन सा गढ़ है? नाहरगढ़ दुर्ग। इस नाहरगढ़ दुर्ग में नौ एक जैसे महलों का निर्माण करवाया था। नौ एक जैसे महलों का निर्माण करवाया था अपनी नौ पासवान प्रेमिकाओं के लिए। पासवान कह सकते हो या प्रेमिकाएं कह सकते हो, इन प्रेमिकाओं के लिए इन्होंने जो है अल्बर्ट हो सॉरी इन प्रेमिकाओं के लिए जो जयपुर में नाहरगढ़ दुर्ग बना हुआ है, जिसका निर्माण जो है सवाई जयसिंह ने करवाया था, इस नाहरगढ़ दुर्ग के अंदर इन्होंने नौ एक जैसे महलों का निर्माण करवाया था। कितने महल बनवाए थे? नौ एक जैसे महलों का निर्माण किसने करवाया था? सवाई माधो सिंह ने करवाया था। ये बात समझ में? ठीक है। 1902 ईस्वी में क्या किया? 1902 ईस्वी में माधो सिंह ब्रिटिश सम्राट एडवर्ड सप्तम, ब्रिटिश सम्राट एडवर्ड सप्तम के राज्याभिषेक के अवसर पर, राज्याभिषेक के अवसर पर इंग्लैंड गए थे, इंग्लैंड गए थे तो ये अपने साथ, अपने साथ बड़े-बड़े चांदी के बर्तन ले गए थे। बड़े-बड़े चांदी के क्या ले गए थे ये, बहुत बड़े-बड़े चांदी के बर्तन ले गए थे, ठीक है। चांदी के क्या ले गए थे, बड़े-बड़े बर्तन ले गए थे। तीन सौ पैंतालीस पैंतालीस के जी के थे ये, तीन सौ पैंतालीस पैंतालीस के जी के थे। इनमें लगभग दोनों लगभग सात हजार लीटर क्या आता था पानी। ये बर्तन जो है क्यों लेके गए थे, एक तो जो है भारतीय मान्यता है कि समुद्र पार जाना अच्छा नहीं होता इस तरह से, और ये क्या है कि गंगा जल से ही स्नान करते थे या गंगा जल का ही सेवन करते थे, जो अनेक मान्यताएं हैं। तो ये जो है ये चांदी के बर्तनों में गंगा जल भरकर लेकर गए थे, ये गंगा जल लेकर गए थे अपने साथ, दो बड़े बड़े चांदी के बर्तन लेकर गए थे, तीन सौ पैंतालीस पैंतालीस किलो के थे, जो कि जिनका नाम गिनीज बुक में दर्ज है, ध्यान रखना, गिनीज बुक में इन चांदी के बर्तनों का नाम दर्ज है, जो कि वर्तमान में ये चांदी के बर्तन है ना, वर्तमान में, वर्तमान में जयपुर के सिटी पैलेस में है। कहाँ है? जयपुर के सिटी पैलेस में इनका जो है सिटी पैलेस में जो है ये चांदी के बर्तन जो है ये पड़े हैं। वर्तमान में जयपुर के सिटी पैलेस में ये चांदी के बर्तन है पड़े हैं, ध्यान रखना, ठीक है ना, ये बात वेरी इंपॉर्टेंट है। और इन्हीं के समय में 1904 ईस्वी में जयपुर में जो है, राजस्थान में ही बात करें, माधो सिंह के समय में ही राजस्थान में प्रथम डाक प्लस पोस्ट कार्ड जारी हुए थे। इन्हीं के समय में सर्वप्रथम जो है राजस्थान में प्रथम डाक प्लस पोस्ट कार्ड जारी हुए थे। किसके समय में हुए थे? माधो सिंह के समय में ही हुए थे, ध्यान रखना, ठीक है। 1911 ईस्वी में इन्हीं के समय में ही जयपुर में जो है कौन आई थी? जयपुर में आई थी क्वीन मैरी आई थी, महारानी कौन आई थी? महारानी मैरी जो है जयपुर में आई थी, ठीक है ना, ध्यान रखना, आई बात समझ में। और 1905 में इन्होंने क्या किया था? कैथोलिक, रोमन कैथोलिक चर्च बनवाया था, रोमन कैथोलिक चर्च बनवाया था। और ये रोमन कैथोलिक चर्च जो है वो कहाँ बनवाया था? तो फुलेरा में बनवाया था। इन्होंने ही 1905 में रोमन कैथोलिक चर्च बनवाया था, जो कहाँ बनवाया था? फुलेरा में ही बनवाया था, ध्यान रखना, आई बात समझ में, ठीक है। तो ये बातें जो है ये किसकी हो जाएगी? आपके माधो सिंह की हो जाएगी। देखो दोबारा देख लेते हैं, माधो सिंह, सवाई माधो सिंह नाहरगढ़ दुर्ग में अपने नौ एक जैसे महलों का निर्माण करवाया था अपनी नौ प्रेमिकाओं के लिए, ठीक है। 1902 में माधो सिंह ब्रिटिश सम्राट एडवर्ड सप्तम के राज्याभिषेक के अवसर पर इंग्लैंड गए, तो वहां बड़े-बड़े चांदी के बर्तन 345 केजी के लेके गए थे, जिनमें 7000 लीटर पानी आता था, गंगा जल भरकर जो है इनमें लेकर गए थे। जैसे भी मान्यताएं बहुत सी है जिनको गिनीज बुक में दर्ज किया गया है, इनको, इनको कहाँ दर्ज किया गया? गिनीज बुक में दर्ज है। वर्तमान में ये जयपुर के सिटी पैलेस में पड़े हैं। 1904 में राजस्थान में डाक व पोस्ट कार्ड जारी हुआ था सर्वप्रथम माधो सिंह के समय में ही। 1911 में जयपुर जो है, जयपुर में किसका आवागमन हुआ था? महारानी मेरी का आवागमन हुआ था। 1905 में इन्होंने कैथोलिक चर्च बनवाया था, कहाँ बनवाया है? फुलेरा में बनवाया है। इसके बाद में राजा आते हैं, राजा का नाम है मान सिंह।
मान सिंह सेकंड है ये, 1922 से लेकर उन्नीस सौ उनचास तक राजा रहे हैं। पहला जो प्रश्न इनके लिए बन जाता है वो यही बन जाता है कि एकीकरण के समय, एकीकरण के समय जयपुर के शासक, जयपुर के क्या है शासक, इन्हीं के समय में जयपुर को क्या बनाई गई थी, राजधानी बनाया गया। और मान सिंह को क्या किया गया था, मान सिंह को महाराज प्रमुख बनाया गया था। महाराज प्रमुख कौन से चरण का, चौथे चरण का। चौथे चरण एकीकरण के समय में चौथे चरण का महाराज प्रमुख। पहला चरण मत्स्य संघ, दूसरा चरण, दूसरा चरण जो है पूर्वी राजस्थान संघ या राजस्थान संघ, तीसरा संयुक्त राजस्थान, चौथा कौन सा था, वृहत राजस्थान। वृहत राजस्थान का जो है इनको क्या बनाया गया था, मान सिंह को महाराज प्रमुख बनाया गया था। ठीक है, मान सिंह जो है, मान सिंह महाराज प्रमुख, सॉरी महाराज प्रमुख नहीं है, माफी चाहता हूं, राज प्रमुख बनाया गया था, महाराज प्रमुख नहीं है ये, ये इनको क्या बनवाया गया था, राज प्रमुख बनाया गया था। चौथे चरण का इनको राज प्रमुख बनाया गया था। राजस्थान के एकमात्र महाराज प्रमुख तो थे भूपाल सिंह मेवाड़ के, लेकिन माफी चाहता हूं गलती से बोल दिया गया, राज प्रमुख इनको बनाया गया था। क्या बनाया गया था, चौथे चरण का राज प्रमुख बनाया गया था। महाराज प्रमुख का पद राजस्थान के मेवाड़ रियासत के भूपाल सिंह के पास में था। ठीक है, और एक चीज ध्यान रखना, इन्होंने सांगानेर हवाई अड्डा बनवाया था। क्या बनवाया था, हवाई अड्डा बनवाया था, सांगानेर हवाई अड्डा, और इसके साथ साथ एस एम एस हॉस्पिटल बनवाया था। क्या बनवाया, एस एम एस सवाई मानसिंह, क्या नाम है, सवाई मानसिंह हॉस्पिटल का निर्माण इन्होंने ही करवाया था। ठीक है, इनकी जो मृत्यु है वो 1970 में हुई थी। कहाँ हुई थी, तो ध्यान रखना इंग्लैंड में हुई थी। इंग्लैंड में इनकी मृत्यु हुई थी। क्या खेलते हुए, पोलो खेलते हुए इनकी मृत्यु हो गई थी। और इन्हीं के, अ, प्रधानमंत्री थे, प्रधानमंत्री का नाम क्या है, प्रधानमंत्री का नाम है मिर्जा इस्माइल नाम है। क्या नाम आता है, मिर्जा इस्माइल। और मिर्जा इस्माइल इनका नाम आता है, मिर्जा इस्माइल, जिनको क्या कहा जाता है, आधुनिक जयपुर का निर्माता कहा जाता है। आधुनिक जयपुर का क्या कहा जाता है, इसको निर्माता कहा जाता है। ठीक है, मिर्जा इस्माइल को। और इसके बाद में बताते हैं कि इनकी पत्नी गायत्री देवी, गायत्री देवी का भी उल्लेख आता है कि इनकी मानसिंह की पत्नी थी गायत्री देवी। ठीक है, राजस्थान की से लोकसभा में जाने वाली प्रथम महिला थी। राजस्थान में लोकसभा में जाने वाली प्रथम महिला थी, राजस्थान से लोकसभा में जाने वाली पहली महिला थी। और ठीक है, राजघराने की प्रथम महिला थी जिसने अपनी क्या लिखी थी, आत्मकथा लिखी थी। ठीक है, तो गायत्री देवी, गायत्री देवी का नाम आता है। गायत्री देवी राजस्थान में लोकसभा में जाने वाली प्रथम महिला थी। इसी के साथ ही आपके जयपुर का इतिहास का यहाँ पर क्या किया जाता है, समापन किया जाता है। और जयपुर की हिस्ट्री आपकी कंप्लीट हो चुकी है। आपका राजस्थान के इतिहास में सभ्यता हो चुकी है, गुर्जर प्रतिहार हो चुका है, चौहान हो चुका है, आज जयपुर कंप्लीट हो गया है। तो आज के लिए इतना ही। कल अपने एक नया राजवंश जिसका नाम है मेवाड़ राजवंश, मेवाड़ का जो कच्छ जो है, मेवाड़ के जो है गुहिलिया सिसोदिया, उनके बारे में अपने कल चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।